आप लोग देखते होंगे हर साल 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। और मैं आप लोगों से हमेशा कह रहा हूं कि अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आपका सिविल सर्विस हो या फिर आप देखिए कोई स्टेट PCS हो, वनडे एग्जाम हो, तो इस तरह के जो दिवस मनाए जाते हैं उनके बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास जरूर रखा करिएगा। क्यों मनाए जाते हैं, किन से जुड़ा हुआ है ये दिवस, पहली बार कब मनाया गया था, इस बार की थीम क्या रखी गई है, और कुछ खास अगर पॉइंट इस बार घटे हैं तो उन्हें भी नोट कर लिया करिएगा। तो आज हम लोग राष्ट्रीय खेल दिवस के बारे में बात कर लेंगे और मेजर ध्यानचंद के बारे में जान लेंगे। और एक आप लोगों ने देखा होगा कि major dhyan chand khel ratna दिया जाता है और मेजर ध्यानचंद पुरस्कार भी दिया जाता है। इन दोनों में अंतर क्या है उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। और आप अपनी स्क्रीन पर मेजर ध्यानचंद को देख भी रहे होंगे। इन्हीं के जन्म दिवस पर आपको बता दूं कि मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पर ही राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। तो 29 अगस्त 2023 को पूरे भारत में 12वां राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया है। ये कौन से नंबर का है? 12वां है, ठीक है, ये याद रखना है। क्यों मनाया जाता है राष्ट्रीय खेल दिवस? इसका उद्देश्य है कि हॉकी के दिग्गज खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद की ध्यानचंद की जयंती के उपलक्ष्य में उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए। और राष्ट्रीय खेल दिवस का पहली बार आयोजन 29 अगस्त 2012 में किया गया था। पहली बार कब मनाया गया था? 29 अगस्त 2012 को। इसका महत्व क्या है? यह सभी उम्र के लोगों को शारीरिक फिटनेस, नियमित व्यायाम और जीव स्वस्थ जीवन शैली अपनाने के लिए प्रोत्साहित करता है और भारत में एक मजबूत खेल संस्कृति विकसित करने हेतु उत्प्रेरक के रूप में भी काम करता है ये। और राष्ट्रीय खेल दिवस 2023 के प्रमुख बिंदु देखें तो इस बार की थीम क्या रखी गई है? Sports are an enabler to an inclusive and fit society, अर्थात खेल समावेशी और फिट समाज के लिए एक संबल के रूप में इस बार की थीम रखी गई है। राष्ट्रीय खेल महासंघ पोर्टल लॉन्च किया गया है सुशासन के लिए, ये भी याद रखिएगा। अब आप लोगों के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद कौन थे? अगर हम लोग मेजर ध्यानचंद की बात करें तो इन्हें जादूगर भी कहते हैं। इनका जन्म 29 अगस्त 1905 में इलाहाबाद में हुआ था, वर्तमान प्रयागराज में। और आप देखेंगे 3 दिसंबर उन्नीस सौ उन्यासी में अखिल भाई भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में इनकी डेथ हो गई थी। ये भी आप लोगों को याद रखना है। इन्हें पद्म, पद्म भूषण भी दिया गया है, ये भी याद रखिएगा।
और आप देखिए मेजर ध्यानचंद एक फील्ड हॉकी खिलाड़ी थे जिन्होंने वर्ष 1926 से लेकर उन्नीस सौ उनचास तक अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खेली और वह तीन बार के ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता थे जिन्होंने 1928, 1932, 1936 के ओलंपिक संस्करणों में स्वर्ण पदक हासिल किया था। खेल में उनके असाधारण कौशल के चलते उन्हें हॉकी का हॉकी के जादूगर की उपाधि भी दी गई है। आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, इस तरह के कई क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपके। ध्यानचंद ने अपने भाई के रूप भाई रूप सिंह के साथ मिलकर भारत के 35 गोलों की संख्या में महत्वपूर्ण योगदान दिया, जिसके चलते उन्हें हॉकी ट्विंस के नाम से भी जानते हैं। और वर्ष 1934 में ध्यानचंद को भारतीय टीम की कप्तानी से सम्मानित किया गया था और मेजर ध्यानचंद को 1956 में सेना में मेजर पद से सेवानिवृत्त हुए और उन्हें पद्म विभूषण से पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। अब आप देखिए इनके नाम पर पुरस्कार भी हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार ये भारत का सर्वोच्च खेल रत्न सम्मान है। ये आप देखिए पहले rajiv gandhi khel ratna पुरस्कार के नाम से जानते थे, उन्नीस सौ बानवे में इसकी स्थापना हुई थी और 2022 में इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया था। और ध्यानचंद पुरस्कार ये आप देखिए खेल में आजीवन उपलब्धि के लिए सर्वोच्च पुरस्कार है और ये 2002 से शुरू हुआ था। इन दोनों में अंतर जरूर याद रखिएगा। भारत में खेल पुरस्कार जो दिए जाते हैं उन्हें देख लीजिए। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार ये चार वर्ष की अवधि में किसी खिलाड़ी द्वारा खेल के क्षेत्र में शानदार और उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। अर्जुन पुरस्कार ये विगत चार वर्षों की अवधि में अच्छा प्रदर्शन और नेतृत्व करने के खेल कौशल तथा अनुशासन की भावना दर्शाने हेतु दिया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार ये आप देखिए महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय खेलों में मेडल प्राप्त करने वाले खिलाड़ियों को तैयार करने वाले प्रशिक्षकों को दिया जाता है। ध्यानचंद पुरस्कार ये आप देखिए खिलाड़ियों द्वारा अपने प्रदर्शन से खेलों में योगदान देने और सेवानिवृत्ति के बाद खेल आयोजनों को प्रोत्साहन करने के लिए दिया जाता है। और आप देखिए मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी एक वर्ष की अवधि में अंतर विश्वविद्यालयी टूर्नामेंट में शीर्ष प्रदर्शन करने वाले विश्वविद्यालय को दिया जाता है। राष्ट्रीय खेल खेल प्रोत्साहन पुरस्कार उन संगठनों तथा व्यक्तियों को दिया जाता है जिन्होंने खेल के प्रोत्साहन के लिए करने एवं विकसित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो इन पुरस्कारों को भी आप लोग याद रखिएगा। तो इस तरह से आप देखेंगे एक कहानी हो जाती है राष्ट्रीय खेल दिवस की, और आप देखेंगे कि जो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है उसके बारे में भी जान चुके हैं, मेजर ध्यानचंद के बारे में भी आप लोगों ने जान लिया है। अगर इस टॉपिक से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो आप लोग उनका जवाब जरूर दे पाएंगे।